A very good morning to all of you. स्वागत करता हूं आपका अपना यूट्यूब चैनल मैथ्स अड्डा में। चलिए मैं हाजिर हो गया एक नया सेशन लेके। आज हम करने वाले हैं SK JHA सर का ग्रुप डी का प्रैक्टिस सेट का जीके जीएस सेट नंबर चौदह करने वाले हैं। अगर अभी तक आपने तेरह तक नहीं देखा है तो आपको प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप वहां से जाके देख सकते हैं। मैं ये वीडियो फास्ट रिवीजन के पर्पज़ से लाता हूँ ताकि महज पंद्रह मिनट में आपका पैंतालीस क्वेश्चन का रिवीजन हो जाए। तो चलिए, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को अंत तक देखें ताकि आपको फ़ायदा मिल सके। और इसका पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे दे देता हूं, आप वहां से डाउनलोड करके आप अपना रिवीजन भी कर सकते हैं। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन, अठारह सौ अठहत्तर का वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट किसने रद्द किया था? देखिए अठारह सौ अठहत्तर में लॉर्ड लिटन ने वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट को पास किया था, अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में पास किया था। लेकिन अठारह सौ बयासी ईस्वी में लॉर्ड रिपन ने, लॉर्ड रिपन ने इसे एक्ट को रद्द कर दिया था। तो अठारह सौ अठहत्तर में ये पास हुआ था और अठारह सौ बयासी ईस्वी में इसे रद्द किया गया था। किसके द्वारा? तो लॉर्ड रिपन के द्वारा। तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, गांधी जी का चंपारण सत्याग्रह किससे जुड़ा था? तो ये किससे जुड़ा था? तो ये तिनकठिया से जुड़ा था। तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। और ये उन्नीस सौ सत्रह में महात्मा गांधी द्वारा किया गया था। कठिया आंदोलन जो था वो उन्नीस सौ सत्रह में महात्मा गांधी के द्वारा किया गया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, किस सदन में अध्यक्ष उस सदन का सदस्य नहीं होता है? तो राज्यसभा में। तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट, कि कोकण रेल मार्ग नहीं जोड़ता है, किसको नहीं जोड़ता है? तो कोकण रेल मार्ग जो है मडगांव, रत्नागिरी, उडुपी, बेलगाम को नहीं जोड़ता है। ठीक है, यह एक बहुत बड़ा लंबा कोकण रेलवे की स्थापना की अगर बात की जाए तो कोकण रेलवे की स्थापना उन्नीस सौ अंठानवे में हुआ था। ठीक है, और ये जो है ये सात, सात सौ इकतालीस मीटर लंबा है, यह महाराष्ट्र, गोवा और कर्नाटक को जोड़ता है। ठीक है, चलिए अगला बढ़ते हैं। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का मुख्य प्रहरी कौन है? तो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है। तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। ये कई बार क्वेश्चन इससे रिलेटेड एनटीपीसी में आपको पूछा जा चुका है।
अगर डब्ल्यू टी ओ की स्थापना की बात की जाए तो ये 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ था। इसका मुख्यालय कभी कभी पूछता है कि इसका मुख्यालय कहाँ है, तो इसका मुख्यालय जेनेवा में है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, प्लूटो का, प्लूटो का चांद का नाम है, चांद का नाम क्या है? तो चिरॉन है। तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला देखते हैं कि भारत के सबसे दक्षिणी भाग में स्थित पहाड़ियां निम्न में से कौन सा है? तो कौन सा है? तो कार्डेमम। तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। कार्डेमम को इलायची की पहाड़ी भी कहा जाता है, कार्डेमम को इलायची का पहाड़ी भी कहा जाता है। अगर कार्डेमम का हिंदी अर्थ भी इलायची होता है, इसलिए इसे इलायची का पहाड़ी भी क्या कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट, मोहन वीणा का आविष्कार किसने किया था? तो मोहन वीणा का आविष्कार मनमोहन भट्ट ने किया था। तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं कि बांग्लादेश के राष्ट्रपति का आधिकारिक निवास सा कार्यालय डैश को कहा जाता है। तो किसको कहा जाता है? तो बंग भवन को। तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। देखिए बांग्लादेश 1971 में पाकिस्तान से अलग होकर बांग्लादेश का निर्माण हुआ था, आप सभी जानते हैं। बांग्लादेश पाकिस्तान से अलग होकर 1971 में अपना एक अलग राष्ट्र का निर्माण किया था। चलिए नेक्स्ट, पृथ्वी पर घने वन अधिकतर मिलते हैं। पृथ्वी पर घने वन अधिकतर किस रेखा पे मिलते हैं? भूमध्य रेखा, कर्क रेखा, मकर रेखा या ध्रुवों के पास? तो भूमध्य रेखा के पास मिलते हैं। तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, किसी कार्बन का परमाणविक द्रव्यमान 12 है और हीलियम का 4 है। प्रत्येक तत्व के एक मोल के लिए निम्न में से कौन सा कथन सही है? देखिए किसी भी पदार्थ के एक मोल परमाणुओं तथा अणुओं की अवगदरों की संख्या जो होती है, अवगदरों की संख्या होती है six point zero two two into ten to the power twenty three, ये आप सभी जानते हैं। अब हमसे पूछा है हीलियम का, हीलियम का एक मोल में कार्बन के एक मोल से 3 गुना अधिक परमाणु होते हैं, तो नहीं। कार्बन के एक मोल में हीलियम के एक मोल से 3 गुना अधिक परमाणु होते हैं, तो नहीं। कार्बन का एक मोल कार्बन का एक मोल में हीलियम के एक मोल में मौजूद परमाणुओं की संख्या समान होती है। क्या होती है? सभी के लिए बराबर होती है। मोलों की संख्या को हम क्या लिखते हैं? पदार्थों का दिया गया द्रव्यमान, पदार्थ का दिया गया द्रव्यमान बटा में आणविक सूत्र द्रव्यमान, यही होता है। और इसमें क्या होता है, जो ए, कार्बन के एक मोल और हीलियम का जो मोल में मौजूद परमाणु संख्या जो होता है, परमाणु संख्या जो होता है वो समान होता है। तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कौन सी एक सतहीय घटना है? उबलना, पिघलना, वाष्पीकरण, जमना। तो कौन सा? तो वाष्पीकरण एक सतहीय घटना है। तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं कि ए तेरह एक into ten to power minus one five mole प्रति लीटर हाइड्रोजन आयन की सघनता वाले एक विलयन का पीएच स्तर क्या होगा? देखिए अगर एच आयन की बात की जाए तो ये एक into ten to the power minus five mole दिया हुआ है पर लीटर। अगर पीएच प्लस की बात करूं तो पीएच प्लस बराबर हम इसको लॉग एच आयन कर दें तो यहाँ से पी क्या हो जाएगा, O H ion minus log O H ion. तो यहाँ से पीएच प्लस क्या आ जाएगा, पीएच प्लस बराबर आ जाएगा माइनस का log into one into ten to power minus five, ये फाइव उतर के नीचे आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस इंटू माइनस का फाइव यानी कि पाँच। तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, किसी तरह की समान समान मात्रा के लिए निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया की गति सबसे धीमी होगी? क्वथन, संघनन, वाष्पीकरण, हिमांक। किसका? तो वाष्पीकरण का। तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, ध्वनि निम्न में से क्या एक है? इसको ऊपर कर लेते हैं। ध्वनि निम्न में क्या एक है? ज्वारीय तरंग, यांत्रिक लहर, विद्युतीय तरंग, चुंबकीय तरंग, सतलहरीय तरंग। देखिए तरंग गति जो है वो क्या होता है, किसी माध्यम में उत्पन्न विक्षोभ को तरंग या लहर कहते हैं तथा विक्षोभ के आगे बढ़ने की प्रक्रिया को हम तरंग कहते हैं। ठीक है, तो तरंग कैसे जाता है, लहर के जाता है। ठीक है, यांत्रिक तरंग क्या होता है, वे तरंग या लहर जिनके संचरण के लिए मा-, कोई माध्यम की आवश्यकता होती है, तो यांत्रिक जैसे जल की तरंग, लहर, ध्वनि की तरंग या ध्वनि की लहर, स्प्रिंग की तरंग, ये सारे जो क्या हो जाएंगे, तो यांत्रिक लहर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। ध्वनि के लिए आपको ये लहर, यांत्रिक लहर चाहिए। नेक्स्ट, पृथ्वी के सतह द्रव्यमान एम और त्रिज्या आर पर गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण के डैश अनुपातिक होते हैं। देखिए एफ बराबर क्या होता है, जी एम एम बट्टा आर स्क्वायर। अगर एफ बराबर हम एम जी कर दें तो इन दोनों समीकरण से हमें क्या मिल जाएगा, एम जी बराबर जी एम एम बट्टा आर स्क्वायर। तो एम से एम कट जाएगा तो जी बराबर स्मॉल जी बराबर क्या मिल जाएगा, बड़का जी इंटू एम बट्टा आर स्क्वायर। ठीक है, बड़का जी एम बराबर आर स्क्वायर, तो ये किसके ये हो जाएगा, अनुपातिक किसके होगा, एम बट्टा आर स्क्वायर के। तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, यदि पाँच सेकेंड में किसी वस्तु का वेग पाँच मीटर प्रति सेकेंड से बढ़कर दस मीटर प्रति सेकेंड हो जाए तो उसका त्वरण क्या होगा। देखिए यहाँ पे यू हमारे पास कितना दिया हुआ है, पाँच मीटर पर सेकेंड, अभी दस मीटर पर सेकेंड, दस मीटर पर सेकेंड, और टाइम हमारे पास पाँच सेंटीमीटर पाँच सेकेंड दिया हुआ है, त्वरण पूछ रहा है। तो ए बराबर क्या होता है, v minus U by T, यानी कि वेग में परिवर्तन बट्टा समय। तो दस माइनस पाँच बट्टा पाँच, यानी कि पाँच में से पाँच गए पाँच, तो पाँच बट्टा पाँच बराबर एक मीटर पर सेकेंड। तो एक मीटर प्रति सेकेंड यानी कि ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट, ध्वनि की दृढ़ता जो दोहराए प्रतिबिंब का परिणाम, परिणाम होता है इसे क्या कहा जाता है, तो इसे क्या कहते हैं, प्रतिध्वनि। तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, स्थिति या आकृति में हुए परिवर्तन के कारण एक वस्तु में निहित ऊर्जा को कहा जाता है, उसे क्या कहा जाता है, तो उसे गतिज ऊर्जा कहा जाता है। तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्न में कौन सी विधि जल को पंकिल जल से अलग करेंगे, कौन सा विधि, तो ये निस्पंदन विधि है जो जल को पंकिल से अलग करती है। तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं कि 540 ग्राम ग्लूकोज में उपस्थित मोलों की संख्या कितनी होगी। तो ग्लूकोज का क्या सूत्र होता है, C six H twelve O six, यही ग्लूकोज का सूत्र होता है। अगर यहाँ द्रव्यमान की बात की जाए तो हमारे पास 540 ग्राम है, तो अणुभार हमको निकालना है। तो अणुभार क्या हो जाएगा, बारह गुना कार्बन का बारह होता है, बारह गुना छः प्लस हाइड्रोजन का कितना, बारह गुना छः प्लस एक गुना बारह प्लस ऑक्सीजन का होता है सोलह, सोलह गुना छः यानी कि छियानवे, बारह छः बहत्तर प्लस बारह प्लस सोलह छः के छियानवे, इन दोनों को जोड़ दो, दो दो चार, छः छः दस के जीरो, हाथ में एक, सात एक आठ एक नौ, नौ अठारह, यानी कि एक सौ अस्सी ग्राम मोल हो गया। तो मोल बराबर क्या होता है? मोल बराबर होता है द्रव्यमान बट्टा अणुभार, तो पाँच सौ चालीस बट्टा एक सौ अस्सी यानी कि तीन, तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं कि क्षारीय धातुओं को आधुनिक आवर्त सारणी में कौन से समूह में रखा गया है? तो ये किस समूह में रखा गया है? तो पहला समूह में, तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ए, दूसरे समूह के तत्वों को अल्कली धातुएं कहा जाता है, समूह पहले के तत्वों को क्षारीय धातु कहा जाता है, और सत्रहवें समूह के तत्वों को हैलोजन कहा जाता है। तो देखिए पहले समूह के तत्व को क्या कहा जाता है? क्षारीय कहा जाता है, और सत्रहवें समूह के तत्व को हैलोजन कहा जाता है। तो बी और सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। देखिए समूह वन की बात करें तो समूह वन में क्या होता है? इसमें अल्कली धातु होता है, इसमें अल्कली धातु होता है। और समूह दो जो होता है इसमें अल्काइल मृदा धातु होता है। और समूह तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह में अधातु होता है, अठारह में अक्रिय गैस होता है। ये आप जान लीजिए, ठीक है। चलिए, एक तत्व के नाभिक में पंद्रह प्रोटॉन और बाईस न्यूट्रॉन हैं, इसकी द्रव्यमान संख्या क्या होगी? तो क्या ए बराबर क्या होता है? पी प्लस एन। यहाँ पे ए बराबर हम जेड प्लस एन भी लिख सकते हैं। ए बराबर परमाणु भार, जेड बराबर परमाणु संख्या, ठीक है। तो यहाँ पे क्या दिया है? पंद्रह और बारह दी, बाईस दिया है, तो पंद्रह और बाईस को जोड़ देंगे यानी कि सैंतीस, तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं कि O2 का उपयोग करके पायरुवेट का विभाजन डैश में होता है। तो O2 का उपयोग करके पायरुवेट का विभाजन किसमें होता है? तो ये होता है माइटोकॉन्ड्रिया में, तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक सरल अस्थायी ऊतक नहीं है? ये जाइलम जो है ये सरल अस्थायी ऊतक नहीं है। आगे बढ़ते हैं कि पौधे डैश द्वारा अतिरिक्त जल से छुटकारा पा सकते हैं, ये किसके द्वारा? तो वाष्पोत्सर्जन के द्वारा, तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, जठर ग्रंथियों द्वारा स्रावित हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डैश एंजाइम की क्रिया को आसान कर देता है, तो ये पेप्सिन को आसान कर देता है, तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा गुण द्विबीजपत्री पौधों का एक गुण नहीं है? नहीं है तो ये रेशेदार जड़ का, तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, भ्रूण एक विशेष तंतु की सहायता से माँ के रक्त, रक्त से पोषण प्राप्त करता है, इस तंतु को कहा जाता है, तो इस तंतु को नाल यानी कि डिम कहा जाता है, तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं कि आवर्त सारणी में न्यूनतम अभिक्रियाशील तत्व कौन सा है? तो ये निष्क्रिय गैस है, तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। देखिए दूसरे वर्ग के तत्व को क्षारीय मृदा धातु कहते हैं तथा इनका बाह्यतम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास एन एस टू होता है। ठीक है, अम्ल और क्षार के साथ अभिक्रिया करता है। अम्ल और क्षार के साथ कौन अभिक्रिया करता है? तो A L two O three, क्योंकि ये उभयधर्मी ऑक्साइड है। ठीक है, तो A L two O three. Next, dash उत्तक ग्रंथियों का निर्माण करता है, कौन करता है? तो वाहिका उत्तक ग्रंथियों का निर्माण करता है, तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, डैश विकास का सिद्धांत हमें बताता है कि कैसे जीवन से अधिक जटिल रूपों से विकसित हुआ है, तो ये डार्विन ने बताया था, डार्विन विकास का सिद्धांत, तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, केवल डैश केवल समुद्र में पाई जाने वाली मछली है, तो स्टार फिश जो है वो केवल समुद्र में पाई जाने वाली मछली है, तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगर मैं जेली फिश की मैं बात करूं तो जेली फिश जो है ये नाइडेरिया संघ का सदस्य है, और सिल्वर फिश की बात की जाए तो ये ऑर्थोपोडा संघ का सदस्य है, और डॉग फिश जो है ये कार्डेटा संघ का सदस्य है। और jelly, silver and dog fish तीनों ताजे जल, ये तीनों जो है ताजे जल एवं समुद्री जल दोनों में पाई जाती हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एमनेस्टी इंटरनेशनल ने किस देश में अपना काम रोका है? तो ये आपका भारत में अपना काम रोक दिया है, तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने दावोस में होने वाली वार्षिक बैठक 2021 की जगह में बदलाव किया है, नया, नया जगह कौन सा है? तो नया जगह है लुक्समबर्ग स्टॉक, तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। ये सारे कोविड के वजह से ये चेंजिंग हुए हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं कि साक्षरता और जागरूकता अभियान के लिए केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने किस कार्यक्रम का शुभारंभ किया? तो ये कपिला, तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट, गुड गवर्नेंस डे सुशासन दिवस कब मनाया गया? तो ये आपको 25 दिसंबर को मनाया गया है, तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं कि अनुसूचित जाति युवाओं के लिए A S I I M कार्यक्रम किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये थावर चंद गहलोत के द्वारा लॉन्च किया गया है, तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। देखिए ये A S I I M का फुल फॉर्म क्या होता है? Ambedkar social innovation and incubation mission, ठीक है, तो इस चीज़ को भी आप ध्यान देंगे। नेक्स्ट, पेट्रोलियम मंत्री ने किस राज्य का पहला तेल और गैस रिजर्व राष्ट्र को समर्पित किया है? तो ये किसका किया है? तो ये पश्चिम बंगाल को, तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा, पश्चिम बंगाल, ठीक है। नेक्स्ट, नाबार्ड किस राज्य में करेगा स्वच्छता साक्षरता अभियान? तो ये करेगा कर्नाटक में, तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगर नाबार्ड की फुल फॉर्म की बात की जाए तो ये होता है national bank for agriculture and development, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, साइबर इंश्योरेंस कवर करने वाली कंपनी का नाम क्या है? तो इसका नाम है फ्लिपकार्ट और बजाज अलायंस, यानी इन दोनों, तो ए तथा बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। किस बैंक ने अपने ग्राहकों के लिए the healthy life programme launch किया है? ये किसने किया है? तो H D F C bank ने, तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं कि पीएम मोदी ने खाद्य व कृषि संगठन एफ ए ओ के पचहत्तरवीं वर्षगांठ पर क्या जारी किया है? तो इन्होंने क्या जारी किया है, ठीक है, तो स्मारकीय सिक्का जारी किया है, तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए, अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं ऐसी ही वीडियो लेकर आपके सामने हाजिर होता रहूँगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।